नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। ipl 2023 के सोलहवें सीजन का आगाज हो चुका है, जहां पर सीएसके और गुजरात टाइटंस के बीच पहला मुकाबला खेला गया। वहीं आज यानी 1 अप्रैल को दूसरा मुकाबला मोहाली में खेला जाएगा, जहां पर दो टीमें यानी कि पंजाब किंग्स और केकेआर आमने सामने भिड़ेंगी। पंजाब की बात करें तो यहां पर शिखर धवन टीम की कमान संभालते हुए नजर आएंगे। वहीं केकेआर की बात करें तो Nitish Rana as a captain नजर आएंगे। इस खिलाड़ी की बात करें तो ये खिलाड़ी बहुत ही मध्यम वर्गीय परिवार से ताल्लुक रखता है। उस खिलाड़ी का नाम है रिंकू सिंह। रिंकू सिंह ने 2017 में ipl का आगाज किया था, जहां पर उन्हें पंजाब किंग्स ने अपनी टीम में खरीदा था। लेकिन 2018 की बात करें तो वहां पर उन्हें केकेआर ने अपनी टीम में खरीदा था, लेकिन उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला था। इसके पहले भी अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब की तरफ से वो खेलते हुए नजर नहीं आए थे। वहीं 2018 की बात करें तो 2018 में भी उन्हें केकेआर ने अपने खेमे में ज़रूर डाला था, लेकिन उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला था। वहीं 2020 की बात करें तो उन्हें केकेआर में तो खरीदा गया, लेकिन खेलने का मौका नहीं मिला। लेकिन 2022 उनके लिए लकी साबित हुआ और वहां पर उन्होंने गुजरात टाइटंस के खिलाफ ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके रातों रात जो है वो लाइमलाइट चुरा ली थी। और रिंकू सिंह का नाम जो है वो इस बार भी केकेआर के खेमे में उन्हें शामिल किया गया है और इस बार वो क्या कमाल करके दिखाते हैं वो बड़ी बात है। लेकिन इस खिलाड़ी ने पिछले साल यानी पिछले ipl 2022 में इन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके लोगों को ये दिखा दिया था, यानी कि सामने वाली टीम को ये दिखा दिया था कि इनके बल्ले में दमखम रखते हैं और जिस तरीके से ये बल्लेबाजी करते हैं चारों खाने चित करते हुए नजर आते हैं। आ, कल के मैच में यानी 1 अप्रैल के मैच में ये क्या करते हैं, आ, किस तरीके से प्रदर्शन करते हैं वो देखने वाली बात होगी। लेकिन जिस तरीके से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं वो सबसे बड़ी बात है। और दूसरी बात ये है कि जिस तरीके से आ, मिडिल क्लास फैमिली से ये बिलोंग करते हैं और बहुत पहले की बात करें तो उनके जो फादर हैं वो झाड़ू का काम करते थे, सिलेंडर का काम करते थे और जिस तरीके से वो बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। साथ ही साथ अगर हम इनके कहानी की बात करें, फ्लैशबैक की तरफ जाएं तो इनकी जो कहानी है वो काफ़ी दर्द भरी थी। ये भी अपने पिता के साथ जो है वो झाड़ू लगाने का काम करते थे, लेकिन धीरे धीरे इनका खेलने का जो इनकी रुचि जो थी वो खेलने में थी और इनके फादर जो थे, पिता जो थे वो इसके खिलाफ थे, लेकिन इनके भाई जो थे वो इनके सपोर्ट में थे। और आज देखिए, आज ये ipl का एक बड़ा हिस्सा है और जिस तरीके से ये बल्लेबाजी करते हैं वो काबिल तारीफ है। और देखिए कल के मैच में क्या होगा वो बहुत बड़ी बात है, लेकिन जिस तरीके से ये अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं वो उनके लिए प्लस पॉइंट है। और 2022 में गुजरात टाइटंस के खिलाफ वो जो छक्का लगाया था वो आज भी लोगों के जहन में आज भी शामिल है।
देखिए, जिस तरीके से ipl की बात करते हैं, ipl एक त्यौहार है और हर एक टीम जो भी है उनके अलग-अलग प्लेयर्स पसंद होते हैं, लेकिन रिंकू सिंह की बात करें तो रिंकू सिंह जिस तरीके से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं, जिस तरीके से वो फील्डिंग करते हैं, उनके लिए जाने जाते हैं। कल का मैच उनके लिए क्या दिलचस्प होगा वो देखने वाली बात होगी। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। साथ ही साथ देश दुनिया के तमाम छोटी और बड़ी खबरों की जानकारी के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ।